नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आप लोगों का पुनः स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में आप लोगों से बताया था कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इस साल बहुत सारी भर्ती निकालेगा, क्योंकि दो साल से आयोग में कोई काम नहीं हुआ है और विभिन्न विभागों से बहुत पद खाली हो चुके हैं। तो बहुत लोगों का रिटायरमेंट हो गया है, तो इस वजह से भी बहुत पद खाली हैं। तो दोस्तों, इसी क्रम में अभी सात मई के हिंदुस्तान के पेपर में भी यही खबर छपी हुई है, तो जो मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ। दोस्तों, ये एक पॉजिटिव खबर है। अब कुछ लोग टिप्पणी करने लगते हैं कि सर कुछ नहीं होने वाला है, कोई वैकेंसी नहीं आएगी, बीजेपी की गवर्नमेंट है। तो दोस्तों, अगर मैं भी इस तरीके से आप लोगों से कहूँगा तो सर कि भाई आप लोग मत पढ़िए, पढ़ाई लिखाई बंद कर दीजिए, कुछ नहीं होने वाला है, तो इससे आप लोगों को नुकसान होगा और इससे लोगों का, लोगों की मनोभावना गिरेगी। तो दोस्तों, इसको एक पॉजिटिव सकारात्मक खबर समझिए और आइए देखते हैं कि हिंदुस्तान के पेपर में क्या छपा है और किस विभाग में कितने पद खाली हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसमें लिखा है अधीनस्थ सेवा आयोग जल्द भर्तियां करेगा। दोस्तों, ये सात मई के पेपर की न्यूज़ है, पुरानी न्यूज़ नहीं है, ये बिल्कुल लेटेस्ट है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग सरकारी विभागों में समूह ग स्तर के खाली पदों पर जल्द भर्तियों के लिए विज्ञापन निकालने की प्रक्रिया शुरू करने जा रहा है। आयोग के पास करीब बीस हज़ार पदों पर भर्ती का प्रस्ताव पहुंच चुका है। दोस्तों, ये इतना तो पहुंच चुका है और इसके अलावा अन्य विभागों से प्रस्ताव मिल रहे हैं और आगे भी मिलते रहेंगे। आयोग ने इसके अलावा अन्य विभागों से खाली पदों पर भर्ती प्रस्ताव मांगा है। सरकारी विभागों में करीब दो लाख खाली पद बताए जा रहे हैं। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग सरकारी विभागों में खाली पदों पर भर्तियां चरणबद्ध तरीके से करेगा। आयोग जैसे जैसे खाली पदों पर भर्तियों का प्रस्ताव मिलता जाएगा वह विज्ञापन निकालता रहेगा। तो दोस्तों, ये देखिए, इसमें लिखा हुआ है कि जल्दी से जल्दी ये पद भरे जाएंगे। और आगे ये देखते हैं, इसमें लिखा है कि किस विभाग में कितने पद खाली हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इसमें परिवहन निगम में दस हज़ार छप्पन पद खाली हैं, राजस्व विभाग में तैंतीस सौ पद खाली हैं, निकाय में पंद्रह सौ, समाज कल्याण में सौ, आवास में सौ, पंचायती राज चार सौ बत्तीस, पी डब्ल्यू डी तीन हज़ार दो सौ दस, जल निगम में आठ सौ, पिछड़ा वर्ग कल्याण में दो सौ अड़तालीस पद, पर्यटन में एक सौ तेरह और वाणिज्य कर में चार सौ तीस, रेशम विभाग में पैंतीस, उद्यान एवं प्रसंस्करण में पचास पद खाली हैं। इसके अलावा अन्य विभाग खाली पदों का ब्यौरा तैयार करने की कवायद में जुटे हुए हैं। तो दोस्तों, ये जो दिया हुआ है ये पद तो ये भेजे जा चुके हैं, इसके अलावा अभी अन्य विभागों से पद मतलब भेजने की तैयारी की जा रही है। तो दोस्तों, ये जो है देखिए, इसमें नीचे भी लिखा हुआ है कि आयोग ने समाजवादी सरकार में रुकी हुई भर्तियाँ पूरी करने की प्रक्रिया शुरू कर दी। पहले चरण में ग्राम विकास अधिकारी तीन हज़ार एक सौ तैंतीस पदों पर साक्षात्कार की प्रक्रिया शुरू की गई है। इसके लिए पात्र पाए गए सोलह हज़ार सत्तर अभ्यर्थियों को साक्षात्कार के लिए बुलाया गया। साक्षात्कार प्रक्रिया छः जून को समाप्त होगी। इसके तुरंत बाद लेखागार के अट्ठाईस सौ गन्ना पर्यवेक्षक के चार सौ सैंतीस पदों पर रुकी भर्ती प्रक्रिया पूरी की जाएगी। तो दोस्तों देखिए, इसमें साफ साफ लिखा हुआ है कि बहुत सारे विज्ञापन, बहुत सारे पद इस साल आने वाले हैं। तो आप लोग सकारात्मक सोच रखिए और पढ़ाई को जारी रखिए। अब मैं तो सबकी तरह ये नहीं कह सकता कि आप लोग पढ़ाई लिखाई बंद कर दीजिए, तो ना उससे कुछ कुछ फ़ायदा इस तरीके की बात करने से। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो आप लाइक अवश्य कर दें और अगर अब तक सब्सक्राइब न किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लें। दोस्तों, अगर कोई सुझाव हो तो अवश्य टिप्पणी करें। धन्यवाद।